हेलो नमस्कार। ये सूचना उन अभ्यर्थी के लिए है जो bihar shikshak bharti 2.0 की तैयारी में पूरी तरह से जुटे हुए हैं। आपके एग्जाम का शेड्यूल नोटिफाई कर दिया गया है, जिसे आप बिहार लोक सेवा आयोग की आधिकारिक जो ऑफिशियल वेबसाइट होती है उस पर देख सकते हैं। तो आइए मैं आपको एग्जाम शेड्यूल के बारे में बताता हूं। तो पहले तो आपको ध्यान रखो कि BSB 2.0 examination date announce हो चुकी है और 7 तारीख से आपके एग्जाम प्रारंभ हो जाएंगे। कब है आपका एग्जाम? आज है आपका 23 तारीख, ये तो आपको पता होगा ना, 23। अब 23 और आपका एग्जाम कब होना है? 7 दिसंबर से प्रारंभ हो जाएगा आपका एग्जाम। अब 23 यानी इसका मतलब है कि 7 दिन ये हैं और 7 दिन वो हैं, यानी कम से कम यानी आपके पास 13 दिन हैं, ओनली 13 डेज। और उन 13 दिनों में आपको अपना मैक्सिमम एफर्ट डालना होगा। तो चलिए मैं आपको पहले एग्जामिनेशन शेड्यूल को पूरी तरह से दिखा देता हूं और उसको मैं दिखाऊंगा आधिकारिक वेबसाइट पर। मैं आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर लेके चलता हूं जो है बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन की आधिकारिक वेबसाइट। यहां पर 23/11/2023 का यानी कल का नोटिफि-, नोटिफिकेशन पड़ा हुआ है कि school teacher and headmaster written competition examination, ये एडवर्टाइजमेंट नंबर है आपका 27/2023। इसको आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर एक पीडीएफ खुल जाएगी और पीडीएफ में यहाँ पर है आपके काम की चीज। आपका जो एग्जाम है वो 12 से लेकर 2:30 बजे के बीच में होना है। सबसे पहले तो आपको यही याद रखना है कब होना है, 12 से लेकर ये। इसका मतलब यह है कि अब आपको 12 से लेकर यानी जितने भी आपके पास दिन बचे हैं, यानी 23, अगर हम यहाँ पे देखें तो 23 नवंबर से 7 नवंबर, यानी इसके बाद आपके पास 13 दिन बचे हैं। 13 दिन में रोजाना 12 से लेकर 2:30 ये समय आप बिल्कुल अपनी जिंदगी से नींद वाला समय बिल्कुल गायब कर दो। इस समय आपको बिल्कुल नहीं सोना है। 11 बजे से लेकर 3 बजे तक बिल्कुल नहीं सोना है, कितनी भी नींद आए नहीं सोना है। और इस समय लगातार आपको मॉक टेस्ट लगाने हैं, लगातार रोज एक मॉक टेस्ट उसी समय पर उसी कंडीशन में ऐसे ही कुर्सी पर बैठकर और ऐसे ही माहौल में पूरी कोशिश करो कि आप मॉक टेस्ट जरूर लगाओ। तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं। सबसे पहले 7/12/2023 इस समय एग्जामिनेशन आपके प्रारंभ हो जाएंगे और सबसे पहले संगीत और कला का होगा, ठीक है। पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, कल्याण वर्ग 9 से 10 के लिए ये, अनुसूचित जाति जनजाति कल्याण विभाग 6 से 10 के लिए है, याद रखना। आप 8/12/2023 शुक्रवार को क्या हिंदी विषय का है, अंग्रेजी, विज्ञान, गणित, सामाजिक विज्ञान, संस्कृत, उर्दू, अरबी, फारसी, बांग्ला, ललित कला, नृत्य, शारीरिक शिक्षा, मैथिली, संगीत, कंप्यूटर ये है। शिक्षा विभाग वर्ग, वर्ग 9-10, ठीक है। पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, कल्याण विभाग वर्ग 9-10, अनुसूचित जाति जनजाति कल्याण विभाग 6 से 10, तो 6 से, ठीक है, आ, यहाँ पे लिखा हुआ है, हाँ 6 से 10 ये हो गया, 6 से 10 के लिए है ये, ये 9 से 10 वालों के लिए, ये 9 से 10 वालों के लिए। देखो 9 से 10 वालों के लिए विषय होते हैं, ये आपको ध्यान रखना। फिर 9 तारीख को आप देखिए, 9 तारीख को किसका है, ये है, ये तो आपका टीजीटी का हो जाएगा। यहां पर आप देखिए ठीक है, तो ये है आपका गणित एवं विज्ञान, सामाजिक विज्ञान इस समय पर। शिक्षा विभाग छः से आठ के लिए है, ठीक है, भाषा हिंदी और अंग्रेजी है। पिछड़ा वर्ग और अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग छः से आठ वाला भी एग्जाम इसी टाइम है। दस बारह यानी दो हज़ार तेईस यानी रविवार को अंग्रेजी, हिंदी, संस्कृत, उर्दू, ठीक है, ये छः से आठ के लिए है, ठीक है। और चौदह तारीख को आपका होगा प्रधानाध्यापक जो पद के लिए है, पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग ये है, ठीक है। नहीं और भी आगे देख लेते हैं कौन कौन से बच्चे हैं यहाँ पर, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर पंद्रह, यहाँ पर ही हो गया। इसके बाद पंद्रह बारह दो हज़ार तेईस को देखो एक से पाँच वाले के लिए जगह निकली थी, एक से पाँच वालों के लिए ये एग्जाम है, ठीक है, पंद्रह बारह दो हज़ार तेईस को, ठीक है। ये शिक्षा विभाग, अनुसूचित शिक्षा विभाग वाले भी पोस्ट और अनुसूचित जाति और जनजाति कल्याण विभाग की भी जो पोस्ट आई है उनके लिए जो एक से पाँच के लिए जो जगह आई थी ना, उसका एग्जाम होगा आपको पंद्रह तारीख को, ठीक है। तो वन टू फाइव वालों के लिए थोड़ा सा टाइम है क्योंकि पंद्रह तारीख को एग्जाम है उनका, ठीक है। सोलह बारह दो हज़ार तेईस को ग्यारह से बारह यानी ये पीजीटी वालों का एग्जाम है, जो शिक्षा विभाग वाले जो वैकेंसी थी, पिछड़ा वर्ग और अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग की तरफ से जो वैकेंसी आई थी, अनुसूचित जाति और जनजाति कल्याण विभाग से जो वैकेंसी आई थी वो है, ठीक है। सारा पीजीटी का पेपर है आपका यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है, सोलह तारीख को। तो पीजीटी वालों के लिए भी थोड़ा सा टाइम है। और यहाँ पर बाकी आप देख लो, आपके पास काफ़ी समय तो कम है ही, और जो भी चीज़ है आप एक बार फिर से दोबारा देख सकते हैं। यहाँ पर सारी चीज़ मैंने आपको बता दी है कि संगीत और कला अगर आपके पास है तो यहाँ पर नौ और दस के लिए, देखो यहाँ पे याद रखना, जब आपने फॉर्म भरा था तो यहाँ पे पिछड़ा वर्ग और अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग की तरफ से भी कुछ वैकेंसी आई थी, तो उनके लिए लिखा हुआ है, ठीक है। शिक्षा विभाग जो जिसमें ज़्यादा जगह है वो शिक्षा विभाग है, समझ में आ गया नहीं, ज़्यादा ज़्यादा जगह जिसमें दे रखी है। इसी तरह से यहाँ पे देखो, यहाँ पे नौ दस लिखा हुआ है, नौ दस शिक्षा विभाग वाली, ये शिक्षा विभाग वाली, ठीक है। अनुसूचित और पिछड़ा वर्ग तथा पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग पर नौ दस, इसका भी यही पेपर है। अनुसूचित जाति और जनजाति कल्याण विभाग छह से जो दस वाले हैं, ठीक है नहीं, उनके लिए कब पेपर है, यही है, इसी समय पर पेपर है। इन सब का विषय ऊपर दे रखे, ये किस किस के लिए है वो आपको ध्यान रखना। शिक्षा विभाग में आपने फॉर्म भरा है, अनुसूचित जो पिछड़ा वर्ग और अति पिछड़ा वर्ग के लिए आपने फॉर्म भरा है वो आप अच्छे से देख लेना। और एक वीडियो मैं आपके लिए बहुत जल्दी बनाऊंगा, ये मैं आपको बताऊंगा कि इन तेरह दिनों में आपको क्या-क्या पढ़ना है और मैं आपको तेरह दिन में क्या-क्या तैयारी कराऊंगा, मैं कौन-कौन सी मैराथन लेके आ रहा हूं जिसको कि आप अच्छे से देख सकते हैं और अपने के पूरे पूरे सिलेबस को पूरी ईमानदारी के साथ रिवीजन कर सकते हैं। तो वो भी हम आते बता, बताते रहेंगे। अगर ऐसी इन्फॉर्मेशन और इस अंतिम दिनों में आपको क्या-क्या पढ़ना है और क्या-क्या समझना है, कभी आपको कभी कभी मेंटल स्ट्रेस भी हो जाती है, कभी आप समझ नहीं पाते हो हमें क्या पढ़ना चाहिए, कभी आ, कभी पता है दिलों की धड़कनें तेज हो जाती हैं। अगर आपके साथ भी ऐसी कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझे S S T with Raj Rana Telegram पर मुझे ज्वाइन जरूर कर लें और आप बिल्कुल निसंकोच होकर मुझसे आप बात कर सकते हैं। वहाँ पर आप रिप्लाई कर दीजिए, रिप्लाई मेरे पास पहुँच जाएगा और मैं आपसे बात करूँगा। लेकिन ध्यान रखना, इन ये जो तेरह चौदह दिन है उसमें अपने आप को संभालना होगा, बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बहुत जल्दी ही आपके एग्जामिनेशन डेट आ गई है। मुझे भी पता है आपकी सारी तैयारी अभी नहीं हुई होगी, लेकिन जितना भी समय है ये सबके लिए है, ठीक है, ये केवल आपके लिए नहीं है, सबके लिए है। तो इन कम दिनों में जो सबसे बेहतर पड़ेगा, जो अच्छी रणनीति से पड़ेगा, ठीक है, और जो अपने मन को, दिल को काबू में रखेगा, जो अपनी धड़कनों को शांत रखेगा, उसी का सिलेक्शन होगा। सीधी बात यह है, ठीक है नहीं? तो चलिए, तो मेरी तो यही शुभकामना है, आपकी अच्छी से तैयारी हो, आपका सिलेक्शन हो और बहुत जल्दी आपके खातों में भी पैसे के अंबार लग जाएं। चलिए, तो इसी सूचना के साथ मैं आपसे विदा लेता हूं। बाय बाय, टेक केयर, सब लोग अपना ध्यान रखें। जय हिंद, जय भारत।